बहुत बार ऐसा देखने को मिलता है जो ज्यादा भगवान का पूजा पाठ करता है। वही सबसे ज्यादा दुखी होता है जबकि कोई नास्तिक आदमी जो भगवान को नहीं मानता कभी पूजा पाठ नहीं करता, कभी संतों का संग नहीं करता। वह सबसे ज्यादा सुखी जीवन जीता है। यह सब चीजें देख कर कभी-कभी लगता है कि भगवान ही गलत है। भगवान का न्याय ही गलत है या कोई कहानी नहीं, यह हर किसी के साथ होता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों को इसके पीछे के कारण के बारे में बताने वाले हैं। भगवान श्री कृष्णा ने स्वयम इसका उत्तर दिया है कि आखिर ज्यादा पूजा पाठ करने वाले लोग दुखी और परेशान क्यों रहते हैं। इसका उत्तर भगवान कृष्ण ने श्रीमत भागवत गीता के माध्यम से बड़ी स्पश्टता के साथ बताया है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, बात द्वापर युग की है, जब भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच समवाध हो रहा था। तब अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, हे माधव, जो लोग ज्यादा पूजा पाठ करते हैं, वह ज्यादतर दुखी और परेशान क्यों रहते हैं, इसके पीछे कारण क्या है, जबकि वो लोग जो भगवान का नाम ही नहीं लेते, भगवान का स्मरण भ अध्यम से अर्जुन को इसका उत्तर दिया जानते हैं, उस छोटी सी कहानी के बारे में, एक गुरु के दो शिश्य थे, दोनों ही पढ़े लिखे और विद्वान थे, दोनों में सिर्फ फर्क इतना था कि एक भगवान को मानने वाला था, और दूसरा भगवान को ना मानन एक ऐसा था, जहां पर भगवान की कथा होती थी, जहां सत्संग होता था, जहां भजन होता था, वहां दोड़ा चला जाता था और भगवान की पूजा पाठ करने लगता था, दूसरा शिश्य इन सब चीजों से काफी दूर था, वह शराप पिया करता था, वैश्याओं के रास्ते में पैसों से भरा एक बैग मिल जाता है, उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता, वह जोर-जोर से चिला के बताता है, आज मुझे पैसों से भरी बैग की थैली मिल गई है, मेरा जीवन सफल हो गया, इन पैसों से अपने जीवन की आवश्यक्ताओं की पूर्ती कर अचानक उसके पैर में बड़ा सा काटा चुप जाता है, रक्त निकलने लगता है, ठीक उसी समय दूसरा शिष्य भी वहां पहुंच जाता है, और हस्ते हुए उसको बोलने लगता है, क्यों तुम ही हो ना, जो सबसे ज्यादा पूजा पाठ करते हो, भगवान का भजन करत भगवान के सामने कभी माथा नहीं टेका, फिर भी मैं कितना संपन्न हूँ, अमीर हूँ, मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, सबसे ज्यादा सुखी जीवन मैं ही जी रहा हूँ, अच्छे शिष्य को उसकी बातें चुबने लगी, उसने मन ही मन भगवान से प्रार्थन गुरू से करता है। अब तुम्हारे मित्र की बात करते हैं, वह पूर्व जन्म में एक संत महा पुरुष था, इसलिए उसका जीवन बदलने वाला था, करोडों की संपत्ति का मालिक बनने वाला था, मगर इस जन्म में उसने कोई भी अच्छा कार्य नहीं किया, इसलिए पूर्व जन्म के फल के अनुसार उसको थोड़े से पैसे मिले, जबकि वह अर्वों के संपत्ति का मालिक बनने वाला था, भगवान को दोश देना छोड़ दो अपने वर्तमान के समय का सद उपयोग करें, भविश्य अपने आप सुधर जाएगा, इस प्रकार उसकी आँखें खुल गई, और वह फिर से पूजा पाठ में लग गया, दोस्तों, यह कहानी हमें सिखाती है कि भगवान का न्याय हमेशा सही होता है, हमें कभी भी भगवान पर प्रश्न नहीं उठाना चाहिए, हमें हमेशा अपने वर्तमान कर्म पर ध्यान देना चाहिए, यदि हम अच्छे कर्म तो हमें अच्छे फल मिलेंगे, यदि हम बुरे कर्म करेंगे, तो हमें बुरे फल मिलेंगे, भगवान हमेशा हमारे कल्यान के लिए ही कार्य करते हैं, हमें कभी भी भगवान के प्रती अविश्वास नहीं करना चाहिए, हमें हमेशा भगवान पर विश्वास रखना चाह यह कहानी हमें यह भी सिखाती है कि हमें कभी भी दूसरों से इरश्या नहीं करनी चाहिए। धन्यवाद।